दोस्तों मान लो अगर आपके सीलिंग एलईडी लाइट यानी कि led panel light का सर्किट driver पूरी तरह से डेड हो जाता है या उसका रिपेयर नहीं हो पा रहा है और आप new circuit driver खरीदकर पैसे खर्च करना नहीं चाहते, आप किसी दूसरे सर्किट जुगाड़ से इस led panel light को चलाना चाहते हैं तो इस video को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो चलिए दोस्तों हम इस led panel light में सप्लाई देकर देखते हैं कि यह जल रहा है कि नहीं। तो इसका जो सप्लाई वायर है उसे हम अपने सीरीज बोर्ड में लगाएंगे और देखेंगे कि यह जल रहा है कि नहीं। तो इसका जो वायर है उसको हम अपने सीरीज बोर्ड में यहाँ पर लगा लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा led panel light है वह जल नहीं रहा है। अब जल नहीं रहा है इसका दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो आपका एलईडी पैनल ख़राब हो सकता है या दूसरा कारण इसका एलईडी सर्किट driver है वह ख़राब हो सकता है। अब आपको पता कैसे चलेगा कि इसका led driver ख़राब है या इसका एलईडी पैनल ख़राब है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसका जो सर्किट driver है उसमें आपको डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करना पड़ेगा। अगर इसमें डीसी आउटपुट वोल्ट आ रहा है तो इसका अर्थ आपका जो एलईडी पैनल है वह ख़राब हो सकता है, क्योंकि इसमें सप्लाई आ रहा है ऐसा करके। तो अगर इसमें सप्लाई नहीं आ रहा है डीसी आउटपुट वोल्ट तो हम समझेंगे कि इसका जो सर्किट driver है वह ख़राब हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका डीसी आउटपुट वोल्ट आता है दोस्तों, इसमें नॉर्मली 70 से 80 वोल्ट डीसी आउटपुट आपको मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसका जो सप्लाई वायर उसे अपने सीरीज बोर्ड में लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पर सीरीज बोर्ड में सप्लाई दे दिया है। अब आपको मल्टीमीटर लेना है और उसे डीसी वोल्ट 1000 रेंज पर सेट कर देना है। आप चाहें तो 200 रेंज पर भी इसे चेक कर सकते हैं। अब उससे पहले दोस्तों इस सर्किट में सप्लाई आ रहा है कि नहीं उसे हम शॉर्ट करके देखते हैं, क्योंकि हम इसे सीरीज बोर्ड में चेक करें। अगर हम दोनों वायर को शॉर्ट करेंगे तो हमारा बल्ब जल रहेगा। तो आप देख सकते हैं ये जो बल्ब जल रहा है यानी कि इसमें इस सर्किट में सप्लाई आ रहा है। अब इसके बाद हम इसका डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे मल्टीमीटर के थ्रू। तो हम यहाँ पर दोनों प्रॉप को एक पर रख कर चेक करेंगे तो इसमें कोई भी वोल्ट शो नहीं हो रहा है। अब हम प्रॉप को चेक करते हैं, चेंज करते हैं इस प्रकार से। तो इस तरह से भी इसमें कोई भी वोल्ट शो नहीं हो रहा है, इसमें जीरो जीरो वोल्ट आ रहा है। तो दोस्तों जब आपका सर्किट में जीरो जीरो वोल्ट शो हो रहा है तो ज़्यादातर चांसेस होता है इसका जो आईसी होता है ये वाला वह ख़राब हो जाता है। उस कंडीशन में इसमें जीरो जीरो वोल्ट शो होता है। अगर आपका कैपेसिटर ख़राब होता है या इसका ट्रांसफार्मर ख़राब होता है या कोई भी और चीज़ ख़राब होता है उसमें कुछ ना कुछ वोल्ट आपको शो हो जाता है। तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको इस तरह तरह का आपको 9 वाट का एलईडी बल्ब लेना है। दोस्तों ये जो नाइन वाट का एलईडी बल्ब है उसका जो सर्किट driver होता है और ये जो हमारा एलईडी पैनल का सर्किट driver होता है वह लगभग एक समान होता है। उसमें जो एलईडी बल्ब होता है उसमें नॉर्मली सत्तर से अस्सी वोल्ट डीसी आउटपुट आता है और ये जो एलईडी पैनल होता है दोस्तों उसमें भी नॉर्मली सत्तर से अस्सी वोल्ट आता है। तो हम क्या करेंगे, इसका जो सर्किट driver है उससे इसमें लगाकर देखेंगे। तो दोस्तों ये जो बल्ब था उसका जो लाइट था वह कई सारे यहाँ पर डैमेज हो चुका था और इसका जो सर्किट driver दोस्तों वह ठीक है। तो हम इस सर्किट driver को इस एलईडी पैनल में यहाँ पर जोड़ेंगे और देखेंगे कि हमारा जो एलईडी पैनल है वह इस सर्किट में वर्क करता है कि नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, इसका जो वायर इस सर्किट में लगा हुआ है सप्लाई वाला उसे हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से निकालेंगे और इस सर्किट में जोड़ेंगे, सप्लाई देकर इसका डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे। तो हम यहाँ पर इसे फंसा लेते हैं इस प्रकार से। अब इसके बाद ये जो सर्किट में सप्लाई वायर लगा हुआ है उसे हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पर निकाल देते हैं। तो इस तरह से हम निकाल दें। अब इसमें सप्लाई वायर को इस प्रकार से जोड़ देते हैं। तो हमने इसमें सप्लाई वायर जोड़ दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसका जो सप्लाई वायर है उसे अपने सीरीज बोर्ड में लगाएंगे और इसका डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे लगाने से पहले। तो हम मल्टीमीटर को थाउजेंड रेंज पर सेट कर दिए डीसी में। तो अब इसमें सप्लाई दे देते हैं दोस्तों। अब उसके बाद हम चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें 95 96 के आसपास डीसी आउटपुट हो रहा है। तो दोस्तों ये जो हमारा सर्किट है वह इसमें 95 96 के आसपास डीसी आउटपुट वोल्ट मिल रहा है। अगर आपका सर्किट में 70 से 80 वोल्ट मिल रहा है तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा। तो अब हम क्या करें, इसका जो वायर है उसे निकाल दिए हैं। अब इसका जो पिन वाला वायर है दोस्तों जो इस सर्किट में लगा हुआ है उसे हम बाहर निकालेंगे और इस सर्किट में लगाएंगे। तो दोस्तों आपको ध्यान देना है कि इसका प्लस और माइनस में कहाँ पर था। तो दोस्तों जैसे कि आप जहाँ पर रेड वाली वायर जुड़ा हुआ था वहाँ पर आपको रेड जोड़ना है और ब्लैक वाली के पास में आपको ब्लैक जोड़ना है। तो इस प्रकार से हमने इसका कनेक्शन कर दिया है। अब इसके बाद दोस्तों हम इस पिन को हमें अपना अपना जो एलईडी पैनल है उसका जो पिन के साथ कनेक्ट करेंगे और इसमें सप्लाई देकर देखेंगे कि ये जो हमारा एलईडी panel light है वह वर्क करता है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों हम इसका जो प्लग वायर है उसे अपने स्विच बोर्ड में लगा लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें लगा दिया है। अब हमारा जो एलईडी panel light है वह अच्छे से चल रहा है। तो दोस्तों अगर आपका एलईडी panel light का सर्किट driver पूरी तरह से डेड हो जाता है और आप new circuit खरीदना नहीं चाहते तो आप इस तरह से अपने एलईडी बल्ब के सर्किट की जुगाड़ से इसे चला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।